कर दो कि तो यह बता रहा है मुझे के मेरी जो मेरी जो नेम प्लेटा वो लटक गई है निचे तो मैंस को बोल जा के हाय मुझे पता के नेम प्लेट अब गई है मेरी तो यह फिर निकल गया यार कमपनी वाले भी 420 काम करते इसको अधर ज़िए फिक्स करना था पर नहीं किया अब इसे खुद से मुझे करना पड़ेगा फिक्स यह मैं करूँ अबाद में अबाद में अबाद में अबाद में अबाद में आज की जो वीडियो आज के अंदर मैं आपको बताऊंगा कैसी बिस इसके अंदर जो लेकर की लोगों को इशू आ रहा हो वो कौन सी वाली लेकर के अंदर आ रहा है और कौन साब को लेकर लगोना चाहिए तो चलिए किसी अच्छी लोकेशन पर चलता वह यार यह तूट गय कंपने वाले भी 420 काम करते हैं इसको अपने आप ही करना पड़ेगा फिक्स तो वेलकम बैक गाइज आज को जो मोसम ना काफी अच्छा है और ट्राफिक से निकल के चलते किसी ठीक ठाक लोकेशन के वह अबर जहां पर चाह पर थोड़ा नोईश कम हो अब आज की वीडियो में मेरी माइक की टेस्टिंग भी होने वाली है क्योंकि मैं माइक की साउंड को लगे काफी सफर कर रहा था काफी कमेंट घा रहते कियार जो साउंड आरही है माइक से वह जादा अची नहीं है तो माइ कभी टेश्ट को जाएगा वीडियो के अंदर तो यह बता रहा है मुझे के मेरी जो मेरी जो नेम प्लेट हो लटक गई है नीचे तो मैंने इसको बोल जाके हाँ यार मुझे पता है के नेम प्लेट लटक गई है मेरी तो यार कंपनी जो उस पर रेविट लगाई थी वह मैंनों को पहले भी खाता कि यार निकल जाएगा पर नोंने मेरी बात नहीं सुनी थी तो अब मुझे इसको करना पढ़े को खुद से ही फिक्स कि वाइड़ा यह जो लोकेशन है यह आउटर देली की बावाना एक लोकेशन है और ट्राफिक स्मूथ है और जो ठंडी ठंडी हवा आ रही है यह बड़ी मुझे दार लग रही है दिन पर पूरी घर में थी लेकिन अब जो मौसम थोड़ा अच्छा हो गया तो थोड़ा स बाइक को खीशते हैं और चलते हैं एक अच्छी लोकेशन के ओपर जहां पर वीडियो बनाने में कोई दिक्कत है आपको एक ट्रक काफी है तो कहीं पर साइड में बाइक को लगाते है और शेर करता हूं आपके साथ में कि कौन से वाले लेक जाड़े में आ रही है दिक्कत अच्छी के जो लोग सिंगल रोड़ बाला लेक प्रिफ्र करते हैं तो हलाकि वह उस लेक अड़े खाली शोवाजी होते हैं को सेफ्टी तो इसके दर होती नहीं है तो सिर्फ उस वाले लगाड़ के अंदर है दिक्कत क्योंकि आप देखेंगे यह जो अटू सेंसर है इसका यह जब आप सिंगल रोड़ का लगाते हैं जो इस तरीकर से होता है तो क्या होता है कि उदर वो सरक सरक के क्या होता है इस पे टच पर जाता है उसके डैमेज होना के चांसिस बढ़ जाते है लेकिन इसके लावा जो भी लैगार है वो थ्री वेंट पाई वाला हो या माल आपका ट्रपेजियम उसके अंदर के आवाता है कि यहां से तो यह होता हिए सात में यहां से भी माउंड होता है ताकि अौ इस तो इसा अच्छ वो जयू फाला जो थीवाल उन्यां कर णार सेफटी कुछ बच ओनाव गूम जाता है तो तो सेफटी परपस्य वह जाता ह अच्छा नहीं है तो आई होप के जो डाउट थे आपको लेकाड़ को लेकर वो क्लियर हो गए होंगे और इसके अंतर एक चीज में आपको होता ना चाहूँ जब भी आपकर लगवाओ तो साथ में जो यह नट होते हैं इसको आपको डबल लगवाना चाहिए ताकि जब बाड़ी काफी गंदी हो रही है यार गाड़े को करना पड़ेगा साफ तो चलिए गोस्तों जो भाई लोग नहीं है यार सब्सक्राइब करो जो पुराने है लाइक मारो आई होप के इस वीडियो के अंदर जो भी आपके डाउट्स के कोंसा वाला लाकर लगवाना है वह सिर्फ शौक को पुरा करता है लेकि सेफटी नहीं करेगा गभी अगर आपकी बाइक गिरती है तो घूम जाता है तो उसको सेफटी मस्ट है सेफटी का रखे ख्याल राइड कीजिए सेफ तरीके से और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ऐसी और मैज़ेदार वीडियो फीचर में आती रहेंगी राइड को लेकर टिस्क टिप्स को लेकर और जो भी दाइक के अंदर आपको जानना हो आप इसे कमण कर सकते हैं मुणकी whether it's so beautiful you and me we're meant to be in the great outdoors forever free कर दो कर दो सब्सक्रeund कर दो कर दो